दोस्तों, बारिश के मौसम में जैसे पानी टपकता है वैसे चीन में बैंक टपक रहे हैं। तो चीनी सरकार बड़ी परेशान है। अब जाके उनके होश ठिकाने पर आए हैं और आज वो निर्णय लेने जा रहे हैं ब्याज दरों में आगे की कटौती करने का। एवरग्रैंडे जो कि अभी हाल ही में दिवालिया घोषित हुई है, उस जैसी अनेकों कंपनियां हैं जिनके पांव कब्र में लटक रहे हैं। उन कंपनियों को बचाने के लिए चीन आज ब्याज दरें काटेगा, ऐसा अनुमान लगा रहे हैं 35 के 35 ट्रेडर्स इन्वेस्टर्स जिनसे ओपिनियन पूछा गया। और ये 35 लोग कोई राह चलते लोग नहीं हैं, बड़े-बड़े ज्ञानी विद्वान लोग हैं। तो इनके मत को अगर आप मद्देनजर रखें तो आज ब्याज दरें घटेंगी। America हो, भारत हो या यूरोप हो, सब जगह विकास दर इतनी तेज गति से चल रही है कि हमें ब्याज दरें बढ़ानी पड़ रही हैं। उसकी तुलना में चीन की हालत देखिए, इन्हें ब्याज दरें काटनी पड़ रही हैं क्योंकि इनके यहाँ विकास नहीं है। तो दोस्तों, ये जो घटनाक्रम है उसके दो पहलू हैं। पहला तो ये है कि अगर चीन में ब्याज दरों के घटने से डिमांड रिवाइव होती है तो जो भारतीय कंपनियां खास तौर पर जो मेटल एक्सपोर्ट करती हैं, आयरन ओर वगैरह एक्सपोर्ट करती हैं, उनके लिए ये घटनाक्रम अच्छा है। लेकिन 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 अगर चीन रिवाइव होता है, कच्चे तेल की डिमांड बढ़ती है, तो इससे कच्चे तेल के दाम चढ़ेंगे और वो भारत के लिए नेगेटिव घटनाक्रम होगा। तो चीन के द्वारा ब्याज दरों का काटा जाना हमारे लिए आधी खुशी और आधा गम लेकर आता है। वास्तव में हमें कितना लाभ और हानि होगी ये तो आगे आने वाला समय ही बताएगा। और हाँ दोस्तों, अगस्त महीने की तरह ही सितंबर महीने में हम Share Market में ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट की वर्कशॉप लेकर आ रहे हैं। डेली एक घंटा हम आपके साथ बैठकर पेपर ट्रेडिंग करके आपको दिखाएंगे कि जो कॉन्सेप्ट हम पढ़ाते हैं वो एक्चुअली मार्केट में काम कैसे करते हैं, प्रॉफिट कैसे कमाते हैं। तो लाइव और प्रैक्टिकल पर आधारित सितंबर महीने की Share Market Workshop को ज्वाइन करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अभी के अभी अपनी सीट बुक कर लीजिएगा।